नमस्कार and welcome to my YouTube channel English For All. This is Manish Rai. आज प्रस्तुत है वर्ग बारह से Poetry Snake. जी, वर्ग बारह से Poetry Snake की अति महत्वपूर्ण Objective Questions and Answers. जी, Snake से Objective Questions and Answers. तो आइए आज की वीडियो की शुरुआत प्रश्न नंबर एक से करते हैं। बच्चों पूछ रहा है Snake has been composed by. आपको बताना है Snake नामक जो कविता है यह किसकी रचना है। के के एन दारूवाला की है, डी एच लॉरेंस की है, कमला दास की है, टी एस इलियट की है। तो आपका सही जवाब होगा option B, D H Lawrence. Ji, Snake has been composed by D H Lawrence, अर्थात Snake नामक कविता डी एच लॉरेंस की रचना है। दूसरा क्वेश्चन है खाली स्थान came to the poet's water trough to drink water. आपको बताना है कि निम्न में से कौन सा जीव पोएट के वाटर ट्रॉफ के पास पानी पीने के लिए आया था। तो ये आपको स्पष्ट है बच्चों, यहाँ पे ऑप्शन ए होगा snake. Snake came to the poet's water trough to drink water, यानी पोएट्स के वाटर ट्रॉफ के पास पानी पीने के लिए एक सांप आया था, इसलिए ऑप्शन ए सही होगा। क्वेश्चन नंबर तीन कहता है कि the snake came to the water trough on a cold day, on a hot day, on a rainy day या नॉन ऑफ these. आपको बताना है बच्चों क्वेश्चन नंबर तीन में, तीन में कि सांप पोएट के वाटर ट्रॉफ के पास पानी पीने के लिए आया था, तो वह कोल्ड डे था, हॉट डे था, रेनी डे था या नॉन ऑफ these था। तो बच्चों आपका सही जवाब होगा हॉट डे, ऑप्शन बी, यानी उस दिन बहुत गर्मी थी। जिस दिन सांप पोएट के वाटर ट्रॉफ के पास आया था उस दिन बहुत गर्मी थी, तो ऑप्शन बी सही होगा। The snake came to the water trough on a hot day. Ji, option B सही होगा, हॉट डे। क्वेश्चन नंबर चार कहता है the poet was wearing खाली स्थान when he saw the snake. जब कवि ने सांप को देखा तब कवि पहन रखे थे। Option A coat, option B pyjama, option C lungi, option D none of these. तो बच्चों यहाँ पे आपका सही जवाब होगा ऑप्शन बी पायजामा। यहाँ पे स्पेलिंग एरर है बच्चों। The poet was wearing pyjama when he saw the snake, यानी जब कवि ने सांप को देखा तब वे गर्मी के कारण पायजामा पहन रखे थे, इसलिए ऑप्शन बी सही होगा। The poet was wearing a pyjama when he saw the snake. Question number fifth कहता है बच्चों the poet consider considers himself, यानी कवि जो है ना अपने आप को मानते हैं, फर्स्ट कमर मानते हैं, सेकंड कमर मानते हैं, थर्ड कमर मानते हैं, फोर्थ कमर मानते हैं। यहाँ पे कहने का मतलब हुआ कि वाटर ट्रॉफ के पास पानी पीने के लिए पहले सांप आया था और उसके बाद कवि आए थे, इसलिए कवि अपने आप को सेकंड कमर मानते हैं, इसलिए ऑप्शन बी सही होगा। The poet considers himself a second comer, याद रखिएगा, the poet considers himself a second comer.
क्वेश्चन सिक्स कहता है द पोएट केम डाउन, यानी कवि पानी पीने के लिए नीचे उतरे हुए थे, with a jug in his hand, with a bucket in his hand, with a pitcher in in his hand या नॉन ऑफ these. तो आपका सही जवाब होगा बच्चों ऑप्शन सी पीचर, यानी अपने हाथों में एक घड़ा लेकर के आए हुए थे। तो इसको पढ़ेंगे the poet came down with a pitcher in his hand, अर्थात कवि सीढ़ियों से अपने हाथ में घड़ा ले करके उतरे हुए थे। तो आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी पीचर। पीचर का अर्थ होता है घड़ा। The poet came down with a pitcher in his hand. Number six पूछता है बच्चों the snake looked at the poet, यानी सांप ने कवि को देखा। बच्चों कैसे देखा आपको बताना है, वेगली, सैडली, हैप्पीली या नॉन ऑफ these. बड़ा महत्वपूर्ण आंसर है ये, ऑप्शन ए सही होगा। The snake looked at the poet vaguely. कैसे देखा? वेगली देखा। The snake looked at the poet vaguely. Question number eight है बच्चों the colour of the snake was. बड़ा महत्वपूर्ण प्रश्न है, आपको बताना है कि उस सांप का रंग क्या था, yellow brown, yellow black, brown या नॉन ऑफ these. आपका सही जवाब होगा ऑप्शन ए येलो ब्राउन। वह जो सांप था ना वह हल्के पीले रंग का था, वह भूरा था लेकिन पीला सा था। तो इसको कहेंगे the colour of the snake was yellow brown. क्या था? Yellow brown. क्वेश्चन नंबर नौ कहता है एटना। बच्चों एटना एक वॉल्केनो है, तो ये कहाँ पे इरप्ट हुआ था? रोम में, एथेंस में, सिसिली में, नॉन ऑफ these. आपका सही जवाब होगा सिसिली। क्या होगा? Sicily. Etna is in Sicily. Ji, Etna is in Sicily, option C सही जवाब है। क्वेश्चन नंबर दस कहता है a tree has been mentioned in the poem snake. बच्चों आपकी पाठ्य पुस्तक में डी एच लॉरेंस के द्वारा रचित जो कविता जिसका नाम है Snake, उस कविता में एक पेड़ की चर्चा हुई है, वह पीपल का है या नीम का है या कैरब ट्री है? तो आपका सही जवाब होगा बच्चों ऑप्शन सी कैरब ट्री, यानी Snake नामक कविता में कैरब ट्री नामक पेड़ की चर्चा है। बच्चों कैरब ट्री एक साउथर्न यूरोपियन ट्री है जिसमें डार्क ब्राउन फ्रूट्स ग्रो होते हैं। तो यहाँ पे कहेंगे a carob tree has been mentioned in the poem snake. Snake नामक कविता में पीपल के पेड़ की नहीं, नीम के पेड़ की नहीं, बल्कि कैरब ट्री की चर्चा है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह कहता है the voice of my education said to me he must be killed is a line from. आपको बताना है कि यह जो पंक्ति है the voice of my education said to me he must be killed, यह किस कविता से ली गई पंक्ति है? स्पष्ट है बच्चों, option A snake. The voice of my education said to me he must be killed is a line from snake. यह जो पंक्ति है यह Snake नामक कविता से ली गई है।
12 कह रहा है कि the poet picked up a to kill the snake, यानी सांप को मारने के लिए कवि ने क्या उठा लिया? एक्स कुल्हाड़ी उठा ली, बी लॉग डंडा उठा लिया, सी स्पीयर भाला उठा लिया, या कुछ नहीं उठाया। तो आपका सही जवाब होगा option B, the poet picked up a log to kill the snake. सांप को मारने के लिए पोएट ने लकड़ी का एक लट्ठा उठा लिया। क्वेश्चन नंबर 13 है कि खाली इन खाली स्थान black snakes are believed to be innocent, यानी कहाँ पे काले सांपों को निर्दोष माना जाता है, यानी उनको विषैला नहीं माना जाता है। आपको बताना है कहाँ पे जो ब्लैक स्नेक्स होते हैं, जो काले रंग के सांप होते हैं, उनको विषैला नहीं माना जाता। तो ऑप्शन बी सही होगा बच्चों, सिसिली। कहाँ होगा बच्चों? सिसिली में। सिसिली में ब्लैक स्नेक्स को, काले सांपों को विषैला नहीं माना जाता है, इसलिए उनको निर्दोष माना जाता है। क्वेश्चन नंबर 14 कहता है in Sicily the snakes are believed to be venomous. Venomous का मतलब विषैला, जहरीला, खतरनाक। आपको बताना है कि सिसिली में किस रंग के सांप को विषैला, जहरीला और खतरनाक माना जाता है। तो बच्चों यहाँ पे आपका ऑप्शन होगा येलो। क्या होगा? येलो। लेकिन अगर बच्चों आपकी परीक्षा में गोल्ड आए ना, तो आप येलो से बेहतर गोल्ड मानेंगे। In Sicily the gold snakes are believed to be venomous, यानी सिसिली में सुनहरे रंग के सांपों को जहरीला माना जाता है, इसलिए यहाँ पे बी करेंगे या गोल्ड करेंगे। ऑप्शन 15 कहता है बच्चों the poet compares the snake. यहाँ पे बताना है कि कवि जो है ना वे सांप की तुलना करते हैं। The poet compares the snake, कवि सांप की तुलना करते हैं to a bird named albatross, यानी अल्बाट्रॉस नाम के एक पक्षी से कवि सांप की तुलना करते हैं। आपको बताना है कि जो अल्बाट्रॉस नाम की चिड़िया है ना, यह रिवर में रहती है, पॉन्ड में रहती है, या सी में रहती है, या लेक में रहती है। ऑप्शन सी सही होगा, सी में। बच्चों वो सी में रहती है, याद रखिएगा वो सी बर्ड है, लार्ज व्हाइट सी बर्ड है। कौन? अल्बाट्रॉस। तो यहाँ पे हम कहेंगे कि the poet compares the snake to a sea bird named albatross, यानी एल्बाट्रॉस नाम की जो पक्षी है वो सी में रहती है, इसलिए ऑप्शन सी सही होगा। क्वेश्चन नंबर 16 है the snake seemed like a in exile, यानी कवि को सांप लगता था। कैसा लगा बच्चों? क्वीन इन एग्जाइल, एक रानी की तरह जिसका वनवास हो गया या जिसको राज्य से निकाल दिया गया, एक फकीर की तरह जिसको राज्य से निकाल दिया गया, या एक किंग की तरह जिसको राज्य से निकाल दिया गया है। तो ऑप्शन सी सही होगा, the snake seemed like a king in exile, यानी सांप जो था ना उस राजा की तरह प्रतीत हो रहा था जिसको राज्य से निकाल दिया गया, जिसका वनवास हो गया है।
क्वेश्चन नंबर 17 कहता है बच्चों, the snake met the poet near his water well, water bucket, water trough या वाटर पॉन्ड। आपको बताना है कि सांप जो था ना, सांप और कवि की मुलाकात हुई कहाँ पे? वाटर वेल के पास, वाटर बकेट के पास, वाटर ट्रॉफ के पास या वाटर पॉन्ड के पास। तो बच्चों आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी, वाटर ट्रॉफ के पास। सांप और कवि की मुलाकात वाटर ट्रॉफ के पास हुई, इसलिए ऑप्शन सी सही होगा। क्वेश्चन नंबर 18 कहता है कि he lifted his head from his drinking as cattle do is a line from. आपको बताना कि सांप पानी पीने के दौरान अपने सर को ऊपर किया, जैसे, जैसे मवेशी भी पानी पीने के दौरान करते हैं। तो ये पंक्ति कहाँ से ली गई है? स्पष्ट है बच्चों, Snake से। कहाँ से ली गई है? Snake से। तो he lifted his head from his drinking as cattle do is a line from snake. यह जो पंक्ति है यह Snake नामक कविता से ली गई है। क्वेश्चन नंबर 19 कहता है कि हु ग्रू अप, यानी कौन सयाना हुआ, कौन बड़ा हुआ, एमिड द स्ट्राइफ यानी लड़ाई झगड़ों के बीच, बिटवीन his gentle, gentle का मतलब सभ्य और सुशील, एंड एजुकेटेड शिक्षित मदर यानी पढ़ी लिखी सभ्य और सुशील माँ, and his coarse miner father. बच्चों कोर्स का मतलब होता है असिस्ट, माइनर का मतलब होता है खान में काम करने वाला मजदूर। यानी निम्न में से कौन, निम्न में से कौन सुशील और पढ़ी लिखी माँ और असभ्य और मजदूर में खान करने वाले पिता के बीच लड़ाई के दौरान ही पला और बढ़ा। तो यहाँ पे ऑप्शन बी सही होगा बच्चों, डी एच लॉरेंस। जी, D H Lawrence grew up amid the strife between his gentle and educated mother and his coarse miner father. अर्थात डी एच लॉरेंस जो थे ना, ये अपने मम्मी और पापा के बीच की लड़ाई को देखते देखते ही ये सयाना हुए थे। तो ये 19 अति महत्वपूर्ण वस्तुनिष्ठ प्रकार के प्रश्न एवं उनके उत्तर Snake नामक Poetry से। लेकिन बच्चों इस वीडियो को देखने से पहले आप मेरे चैनल पे Snake की जो line by line explanation in Hindi वाली वीडियो है उसको अवश्य देखेंगे, ताकि इन 19 के अतिरिक्त भी कुछ पूछा जाए तो आप उन प्रश्नों के भी उत्तर दे पाएँ और परीक्षा में अच्छे अंक ला पाएँ। बच्चों अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगी तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, अपने मित्रों से भी शेयर करें, आप अपने सुझाव भी दें ताकि फर्दर इम्प्रूवमेंट के लिए मैं काम कर सकूं। तो इसी के साथ ही यह वीडियो समाप्त हुई। जय हिंद।